हेलो दोस्तों, welcome. इस वीडियो में आप सीखेंगे कक्षा आठ गणित के सातवें चैप्टर राशियों की तुलना, इसके परिचय का दूसरा भाग, जिसमें आप सीखेंगे Batta यानी Discount. तो इसके सभी कॉन्सेप्ट आप बहुत आसानी से इस वीडियो में सीखेंगे। इस चैप्टर के बाकी videos के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक सिचुएशन समझिए। सपोज that एक शर्ट है और इस पे एक प्राइस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शर्ट पे एक प्राइस लिखा हुआ है पहले से ही, ये है आठ सौ रुपये। अब दुकानदार क्या करता है कि आपको छः सौ रुपये में शर्ट देता है, तो आप जो पैसे पे करते हो वो छः सौ रुपये है और आप शर्ट घर लेके आ जाते हो। अब इस परिस्थिति में देखो, जो आठ सौ रुपये है उसको क्या कहते हैं, वो है अंकित मूल्य। और जो छः सौ रुपये है यानी जो जिसमें दुकानदार ने शर्ट आपको बेची उसे कहते हैं विक्रय मूल्य। तो आपको कितने का Discount मिला, आप देख सकते हैं दो सौ रुपये का Discount मिला। इसे कहते हैं Discount यानी Batta। तो Batta क्या होता है, तो Batta क्या होगा यहाँ पे, आठ सौ रुपये में से हम माइनस करेंगे छः सौ रुपये, तो ये हो जाएगा दो सौ रुपये और ये हो गया Discount यानी Batta। तो बट्टे का फॉर्मूला क्या है, अब आप समझ गए होंगे कि Batta बराबर अंकित मूल्य यानी जो प्रिंट हो रखा है माइनस विक्रय मूल्य यानी जितने में दुकानदार ने बेचा। समझ गए? अंकित मूल्य क्या है, जो प्रिंट हो रखा होता है, लेवल एमआरपी टाइप का जो प्रिंट हो रखा होता है। विक्रय मूल्य जितने में दुकानदार आपको सामान बेचता है वो विक्रय, उसका विक्रय मूल्य हो गया। और इस तरह से Batta निकलता है। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, आप समझ गए होंगे। अब अगर हमें Batta प्रतिशत निकालना हो कि कित, कि इसका प्रतिशत क्या है, तो प्रतिशत में Batta निकालने के लिए हम कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखो। ऊपर आएगा जो Batta यानी जो Discount है वो हम ऊपर लिखेंगे और अपॉन इसमें आएगा अंकित मूल्य, ध्यान रखना, और सौ से इसमें गुणा कर देंगे। तो अगर हमें Batta का प्रतिशत निकालना हो उसका ये फॉर्मूला है। तो इसी प्रश्न की अगर मैं बात करूं कि इसी प्रश्न में अगर हमें प्रतिशत Batta निकालना हो तो क्या होगा, तो प्रतिशत Batta होगा, देखो फॉर्मूला यही लगेगा, Batta बट्टे अंकित मूल्य गुणा सौ। तो है कितना, कितना Discount है, कितना Batta है, दो सौ रुपये बटे अपॉन में अंकित मूल्य आएगा आठ सौ रुपये। ध्यान रखना अंकित मूल्य पे Batta देखा जाता है, गुणा सौ, और ये आंसर ये कटा चार, और ये ध्यान रखना प्रतिशत में उत्तर आता है ये, तो ये आ जाएगा पच्चीस परसेंट। तो Discount कितना परसेंट है, पच्चीस परसेंट का Discount है यानी Batta है।
समझ आ गया आपको? अगर यहीं पे इसी क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, अगर मान लो कि ये शर्ट है, इस पे लिखा होता कि ऐसा शर्ट पे आठ सौ रुपये का एमआरपी होता है, लेकिन ये होता लिखा हुआ यहाँ पे पच्चीस परसेंट का Discount है, पच्चीस परसेंट ऑफ, ऐसे लिखा होता है ना कभी-कभी आप मार्केट में जाते हैं सेल लगी होती है तो उसमें ये लिखा होता है इतने परसेंट का Discount चल रहा है। तो अगर अब आपको अब आपको इसमें ज्ञात करना हो क्या क्या, देखो यहाँ पर क्या दिया है, जितना प्रिंट हो रखा है वो दिया है, और जो बट्टा का प्रतिशत है यानी Discount कितना प्रतिशत है वो दिया है। आप समझ रहे हैं यहाँ पे, यानी क्या क्या इसके हिसाब से देखिए तो क्या क्या चीज़ें दी हैं। एक ये चीज़ दी है कि अंकित मूल्य क्या है, और एक ये दिया है कि Discount परसेंट क्या है। आपको क्या क्या ज्ञात करना है कि एक्चुअल में Discount कितना मिल रहा है, बट्टा कितना है, और फिर आपको कितने की पड़ी हो, दुकानदार आपको कितने रुपए में बेचेगा, यानी विक्रय मूल्य क्या होगा, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको क्या क्या बताना है, बट्टा क्या है और विक्रय मूल्य क्या है। तो ये विक्रय मूल्य ध्यान रखना दुकानदार के हिसाब से है, क्योंकि दुकानदार बेच रहा है इसको, आपके लिए तो क्रय मूल्य हो गया। तो अभी हम जब बट्टा की बात करते हैं तो दुकानदार के हिसाब से करते हैं कि दुकानदार कितना Discount उस पर दे रहा है, कितना उस पर बट्टा है। तो हमें विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, और ध्यान रखना विक्रय मूल्य ज्ञात करोगे तो उसके लिए तो बट्टा पहले ज्ञात करना ही करना होगा, तो यानी बट्टा भी हमें ज्ञात करना है। और अगर हमें ये नहीं भी लिखा हो, केवल विक्रय मूल्य लिखा हो, तो भी बिना बट्टा के तो निकलेगा नहीं ना ये। तो कुल मिला के कहने का ये मतलब है कि हमें दोनों ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले बट्टा ही निकलेगा, बिना उसके विक्रय मूल्य नहीं निकलेगा। पहले Discount तो पता चले, तभी तो पता चलेगा आपको कि कितने में आपको मिल रही है शर्ट। तो ये तो देखो, जो बट्टा होता है हमेशा ध्यान रखना ये अंकित मूल्य पर होता है। हमेशा ध्यान रखना कि जो बट्टा है वो अंकित मूल्य पर होता है, जो प्रिंट हो रखा है उस पे हम कैलकुलेट करते हैं, उस पे ही हम ज्ञात करते हैं, अंकित मूल्य पर ज्ञात करते हैं बट्टा। इस बात का ध्यान रखना आप। तो जो प्रतिशत ये दिया है यहाँ पर पच्चीस प्रतिशत, ये किसका पच्चीस प्रतिशत होगा? अंकित मूल्य का, जो यहाँ पे लेबल लगा हुआ है उसका पच्चीस प्रतिशत होगा। तो जो बट्टा है वो क्या है? अंकित मूल्य का पच्चीस प्रतिशत, यानी आठ सौ का पच्चीस प्रतिशत। समझ गए ना? फिर से बता रहा हूं मैं कि बट्टा अंकित मूल्य पर देखा जाता है। यहाँ पर वैसे मैंने लिख दिया है आपको थोड़ा समझाने के लिए कि बट्टा अंकित मूल्य पर निकलता है, लेकिन ये ज़्यादा सही तरीका है ध्यान में रखने का। ओके, बट्टा कैसे निकलेगा, Discount कैसे निकलेगा?
जो लेबल लगा है, जो शर्ट पे एक तो अंकित मूल्य लिखा है कि कितना अंकित है, कितना उसका M R M R P जो हम देखते हैं ना, वो कितना वो है, और फिर उस पर कितना परसेंट का Discount मिल रहा है। तो ये जो Discount परसेंट होता है ये इसी पे निकालते हैं हम, जो प्रिंट होता है, जो अंकित होता है उस पर, इसीलिए उसको अंकित मूल्य कहा जाता है। तो ये हो जाएगा 800 का 25 प्रतिशत, यानी 800 गुणा पच्चीस बटे सौ। तो दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कटा, पच्चीस अठे दो सौ, दो सौ रुपये आ गया। ये Discount आपको मिल रहा है दो सौ रुपये। तो फिर आपको कितने में पड़ेगा? तो विक्रय मूल्य क्या होगा? तो विक्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए क्या क्या करेंगे हम, सोचो कितने में आपको पड़ेगी, आप खुद सोचो, दिमाग लगाओ। तो आप भी सोच रहे होंगे कि भाई आठ सौ रुपये तो उस पर लिखा है, दो सौ रुपये का दुकानदार ने Discount दे दिया, हमें छः सौ रुपये की पड़ी वो, है ना। इसका मतलब विक्रय मूल्य होगा अंकित मूल्य माइनस बट्टा। अंकित मूल्य आठ सौ रुपये उस पर प्रिंट था, दो सौ रुपये का आपको Discount मिला और आपको छः सौ रुपये की, दुकानदार ने आपको छः सौ रुपये में बेचा, छः सौ रुपये की आपको वो शर्ट पड़ी। तो इस तरह से हम ये चीज़ें ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे Discount कैसे ज्ञात करते हैं ये सब आपको समझ आ गया। ओके, तो इसमें मेन यही था। और अब मैं आपको एक और एग्जांपल यहाँ पे बताता हूँ और फिर मुझे लगता है कि आपका ये टॉपिक एकदम अच्छा हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर है, मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को पॉज करें और एक बार स्वयं इस क्वेश्चन को हल करने का ट्राई करें। किसी वस्तु का अंकित मूल्य एक सौ अस्सी रुपये है और यदि 20 परसेंट का उस पर बट्टा है यानी Discount जो है वो 20 प्रतिशत है, तो वो वस्तु हमें कितने की मिल रही है, कितने का उसका विक्रय मूल्य है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो एक्चुअल में जो बट्टा है वो क्या है, ये होगा अंकित मूल्य का 20 प्रतिशत यानी 180 का 20 प्रतिशत। तो ये हो जाएगा 180 गुणा बीस बटे सौ और ये ज़ीरो से ज़ीरो कटा ज़ीरो ज़ीरो, ये हुआ छत्तीस रुपये। तो इसका मतलब ये है कि छत्तीस रुपये का तो हमें मिल रहा है Discount, तो हमें पड़ेगा कितना वो, तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा। तो 180 तो उस पर लिखा है, छत्तीस रुपये का हमें Discount मिल गया। चाहो तो आप पहले फॉर्मूला लिख दो, अंकित मूल्य माइनस बट्टा, और ये हो जाएगा माइनस करके एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस रुपये। तो एक सौ चवालीस रुपये में वह वस्तु हमको पड़ेगी, यानी दुकानदार एक सौ चवालीस रुपये में उसको बेचेगा। ठीक है, एक और प्रश्न करते हैं। हमारे पास अब यहाँ पर ये प्रश्न है और ये क्वेश्चन डिफरेंट क्वेश्चन है थोड़ा सा। उसका कारण ये है कि इसमें हमें अंकित मूल्य बताना है, अंकित मूल्य बताना है। अभी तक सभी प्रश्नों में जो मैंने आपको एग्जाम्पल समझाए उनमें अंकित मूल्य पहले से ही प्रश्न में दिया हुआ था। तो जिनमें अंकित मूल्य निकालना होता है क्वेश्चन थोड़ा लंबे, थोड़ा बड़े हो जाते हैं, थोड़ा मुश्किल आप कह सकते हैं, लेकिन अगर आपको आती हैं चीज़ें तो मुश्किल कुछ भी नहीं है। तो जब भी हमें अंकित मूल्य ज्ञात करना हो, ध्यान रखना आप, जो बट्टा हम निकालते हैं ये अंकित मूल्य पर निकालते हैं और अंकित मूल्य ही नहीं है हमारे पास, तो फिर क्या करें, तो उसको हम ले लेंगे x, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो अंकित मूल्य जब भी ज्ञात करना हो उसको सीधा पहले x ले लो। तो माना अंकित मूल्य x है। अब यहाँ पे जो बट्टा का प्रतिशत है वो दस प्रतिशत है, तो एक्चुअल में बट्टा क्या हो गया, यानी Discount कितना मिल रहा है। तो Discount क्या बताया था मैंने, अंकित मूल्य पर देखा जाता है, तो हम लिखेंगे कि ये है x का दस प्रतिशत, यानी x गुणा दस बटे सौ, इससे ये कटा और ये आ गया क्या, x बटे दस। ठीक है, कोई मुश्किल तो नहीं है अभी तक। तो यहाँ पर आप बात समझिए कि अंकित मूल्य क्या था, अंकित मूल्य x, इतना प्रिंट था उस पर, इतना लेबल पे लिखा हुआ था, आपको इतने का Discount मिला, तो फिर आपको पड़ी कितने की वो चीज़। तो विक्रय मूल्य क्या होता है, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य होता है अंकित मूल्य, यानी जितना उस पर अंकित हो रखा है, और उसमें से हम माइनस कर देंगे जो Discount है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप थोड़ा दिमाग लगा के समझो तो ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल सिंपल बात है ये। विक्रय मूल्य कितना है आपको, यानी दुकानदार ने एक सौ अस्सी में बेचा, ये प्रश्न में शुरू में ही दिया हुआ है। अंकित मूल्य x लिया और जो बट्टा है वो x बटे दस है। ध्यान रखना बट्टा का प्रतिशत अलग चीज़ है जो दस प्रतिशत है, लेकिन यहाँ पे जब हम लिखेंगे तो एक्चुअल में कितना Discount है वो लिखना है, वो x बटे दस है, वो हमने अंकित मूल्य का दस प्रतिशत करके निकाल दिया। अब बस बात इस, इस पे आ गई है कि हमने बस इसको हल करना है। तो कैसे हल होगा ये देखो, एक सौ अस्सी बराबर, अब यहाँ पे हम एलसीएम लेंगे तो नीचे दस आएगा और इसका गुणा ऊपर हो जाएगा तो टेन एक्स, तो टेन एक्स माइनस एक्स बटे दस, एक सौ अस्सी बराबर नाइन एक्स अपॉन टेन, और दस को ऊपर लेके जाएंगे और नौ को नीचे लेके आएंगे एक्स निकालने के लिए। ये कटा, नौ दूनी अठारह और ये दो सौ आ गया।
तो हम लिखेंगे कि इसलिए अंकित मूल्य बराबर दो सौ रुपये। ठीक है, अब एक क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, होमवर्क के लिए है। तो ये प्रश्न है कि यदि कोई वस्तु 20% के बट्टा के बाद यानी 20% के Discount के बाद दो सौ चालीस रुपये में बेची जाती है तो वस्तु का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। ये आपका होमवर्क है और आप सॉल्व करना, आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.